सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी M51 के one U I three point one point one update के बारे में, क्योंकि अब न्यूज आ रही है कि जो one U I three point five है वो कैंसिल हो चुका है और उसकी जगह अब one U I three point one point one आने वाला है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि सैमसंग गैलेक्सी M51 में one U I three point one point one का update आएगा या फिर नहीं आएगा, और आएगा तो कब तक आएगा, सब कुछ मैं डिटेल में आज की इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 75 लाइक, 75 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, M51 काफ़ी पॉपुलर डिवाइस है। ये device out of the box Android 10 और वन you आई 2.1 के साथ लॉन्च हुआ था, वन you आई 2.1 का कोर वर्जन। इसके बाद सैमसंग ने इसमें एक मेजर you I update दिया जो कि 2.5 का था। इसके बाद सैमसंग ने मार्च के अंदर M51 को जो एंड्रॉयड 11 का update है वो भी रोल आउट करा दिया था दोस्तों, जो कि इसका फर्स्ट मेजर एंड्रॉयड update था जिसमें आपको काफ़ी सारे नए features देखने को मिले थे। तो Samsung M51 को हर एक मेजर update देखने को मिल रहा है। तो इस बार जो one U I three point one point one होगा वो M51 में कंफर्म्ड है कि update जो है वो आने वाला है। पहले न्यूज आ रहे थे कि 3.5 आने वाला है, लेकिन अब तो 3.5 की जगह 3.1.1 आने वाला है, जिसमें कुछ चेंजेस करके कुछ नए features ला के सैमसंग इसमें देने वाला है। और कब तक M51 में जो update है वो आने वाला है, तो सबसे पहले तो सैमसंग Z Fold 3 के साथ वन ui 3.1.1 को रिलीज करने वाला है। इसके बाद ए सीरीज, नोट सीरीज और फोल्डेबल डिवाइसेस में इसका update जो है वो आने वाला है। इसके बाद ए सीरीज में देखने को मिलेगा, उसके बाद एम सीरीज में देखने को मिलेगा। तो ए सीरीज में जो लेटेस्ट ए सीरीज के डिवाइसेस है 2021 के, उसमें देखने को मिलेगा। इसके बाद एम सीरीज के जो लेटेस्ट डिवाइसेस है जैसे एम थर्टी टू है, इसमें चांसेस है कि पहले update आ जाए। इसके बाद M twenty one, M M thirty one, M thirty one S, इसके बाद M51 में update जो है वो देखने को मिलने वाला है, जो कि एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो update है वो सितंबर या फिर अक्टूबर तक रिलीज कर दिया जाएगा M51 के लिए। बाकी अगर और भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन आती है या फिर update आता है तो आपको मेरे चैनल पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।